नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में और आज हम रिव्यू करने वाले हैं mahindra scorpio के जस्ट लॉन्च बेस वेरिएंट का S3 plus का। और जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको कन्वेंशनल हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, हेलोजन, और नीचे की तरफ आपको फॉग लैम्प्स देखने की जगह मिल जाती है। फॉग लैम्प्स आपको बेस वेरिएंट में नहीं मिलते हैं।
यहाँ पे अब ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको महिंद्रा की ट्रेडिशनल ग्रिल मिल जाती है और बीच में आप लोगो देख सकते हैं। और इसके जो हुड है वो उसके अंदर आपको हुड स्कूप भी मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। काफ़ी प्रीमियम फिनिश आती है इसकी और गाड़ी का लुक बहुत एनहांस हो जाता है। साइड में आप इसकी देख सकते हैं साइड प्रोफाइल, जो कि बेसिक स्कॉर्पियो की जैसी आज तक रही है बिल्कुल वैसी ही है।
इसमें आप देख सकते हैं। और इसके अंदर आपको अलॉयज़ नहीं मिलते हैं, इसके अंदर आपको नॉर्मल स्टील रिम के टायर मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसका tyre size two thirty five sixty five R seventeen है, सेवनटीन इंचेस के इसके अंदर आपको टायर मिल जाते हैं। और दोस्तों जो इसका मिनिमम टर्निंग रेडियस है वो 5.4 मीटर्स का है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको इंडिकेटर्स का जगह मिल जाती है। ओ आर वी एम से आपको इंडिकेटर नहीं मिलते बेस वेरिएंट में। आप इसके ओ आर वी एम देख सकते हैं। इसके अंदर आप देख सकते हैं इसके हमको जो डोर हैंडल्स हैं वो ब्लैक कलर के मिल जाते हैं। नीचे आपको स्कॉर्पियो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। दोस्तों ये बेस वेरिएंट में आपको मिलती है। और पीछे की तरफ आप देख सकते हैं जो लुक है इसका, पीछे में आपको टेल लाइट्स जो मिलती हैं वो एलईडी मिल जाती हैं। ऊपर की तरफ आपको रूफ रेल्स नहीं देखने को मिलती हैं। और दोस्तों बात की जाए ग्राउंड क्लियरेंस की, तो इसके अंदर आपको 209 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। Four four five six M M का लेंथ मिल जाती है कार की। और पीछे से आप देख सकते हैं कुछ रियर प्रोफाइल इसकी ऐसी दिखती है। ऊपर की तरफ आपको ब्रेक लाइट्स मिल जाती हैं। साइड में आपको लिव यंग लिव फ्री जो महिंद्रा का स्लोगन है उसका ब्रांडिंग मिल जाएगी। और नीचे आप देख सकते हैं दो रिफ्लेक्टर्स मिल जाएंगे। लाइट्स नहीं है दोस्तों, खाली रिफ्लेक्टर्स हैं। और यहाँ पे बूट खोलने का हैंडल दिया गया है, इससे आप बूट खोल सकते हैं। पीछे आपको स्कॉर्पियो की S3 plus की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। दोस्तों नया वेरिएंट है, पहले S3 आता था, अब S3 plus launch किया कंपनी ने। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे से इसका बूट काफ़ी अच्छी फिनिश दी गई है। बूट पे पीछे बैक पे पूरा मटेरियल अच्छा यूज़ किया गया और इसमें पीछे आपको हैंडल मिल जाएगा, ग्रैब हैंडल मिल जाएगा एक बूट खोलने के लिए पीछे से। और दोस्तों बात की जाए इसकी हाइट की, तो one nine nine five M M की इसके अंदर हाइट मिल जाती है। Two six eight zero M M का इसके अंदर आपको व्हील बेस मिल जाता है। पीछे आप देख सकते हैं पूरा वाइड, पूरा दोस्तों इसका बूट खुल जाता है, आप आराम से अंदर जाके बैठ सकते हैं। और बीच में एक सर्विस किट है। इसकी जो सीट्स है वो आपको भी खोल के दिखा देते हैं, जो आप इसके अंदर आप सीट्स खोल सकते हैं। बाकी दोस्तों न्यू एमिशन स्टैंडर्ड इसके आगे बी एस सिक्स वेरिएंट है, ये पुराना नहीं आता है अब। और माइलेज की बात की जाए तो दोस्तों अंदर आपको 15 किलोमीटर पर लीटर की इसके अंदर आपको माइलेज मिल जाती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी थर्ड रो सीट्स जो अभी हम खोल के दिखाएंगे। इसके अंदर टोटल दोस्तों 7 सीटर कार है टोटल, पीछे 2 सीट्स, बीच में 3 और सामने की तरफ 2 इंक्लूडिंग ड्राइवर।
और बात करें कंफर्ट की तो दोस्तों इसके अंदर आपको काफ़ी कंफर्टेबल सीट्स मिल जाती हैं। थर्ड रो में आपको अच्छा खासा हेडरूम देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं जिसको आप पकड़ के अच्छी तरह कंफर्टेबली अंदर बैठ सकते हैं। और दोस्तों जो महिंद्रा की ये स्कॉर्पियो है तो 2002 में लॉन्च की गई थी, जो इसका फर्स्ट जनरेशन था और फर्स्ट जनरेशन ही चलती हुई अभी आ रही है। और कैपेसिटी इसके अंदर आपको 60 लीटर फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी आसान है इस जंप सीट्स पर बैठना। और दोस्तों इसके अंदर आपको जो स्पेयर व्हील है वो नॉर्मल स्टील व्हील ही मिलता है 17 इंचेस का। और जो इसकी एडजस्टेबिलिटी है, आप इस सीट को एडजस्ट नहीं कर सकते हैं, लेकिन आगे वाली seats second row rear seat जो बीच वाली हैं और जो फर्स्ट फ्रंट वाली हैं उनको आप एडजस्ट कर सकते हैं। और जो इसका इंटीरियर है इसके अंदर आपको डुअल टोन इंटीरियर मिल जाता है ग्रे एंड ब्लैक में। और जो इसकी रियर सीट्स है जो आपने देखी वो फुल फोल्ड हो सकती हैं। हेडरेस्ट आपको फ्रंट में मिलता है और रियर सीट्स में मिल जाता है। आप देख सकते हैं इसका रियर डोर प्रोफाइल। और यहाँ पे आपको एक हैंडल मिल जाता है, ग्रैब हैंडल, और साथ ही में इसका लॉक एंड लॉक का जो हैंडल है वो इसके अंदर आपको मिल जाता है। पीछे की तरफ आप इसकी सीट्स देख सकते हैं, आपको कैसी सीट्स देखने के लिए मिल जाती है। बेंच टाइप सीट्स है इसके अंदर आपको जो मिलती है। और अभी आपको कंफर्ट लेवल की बात करें तो वो आपको अभी देख के अंदर बैठ कर बताते हैं। बाकी दोस्तों बात की जाए सेफ्टी की तो इसके अंदर आपको एबीएस मिल जाता है, एयरबैग्स मिल जाते हैं दो फ्रंट में, और सीट बेल्ट की वार्निंग मिल जाती है। यहाँ पे आप रियर जो सीट्स हैं इनका कंफर्ट लेवल ये बिल्कुल मिनिमम लेग रूम आप देख सकते हैं, ठीक ठाक है, ज़्यादा तंग नहीं हो रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बीच में जो इसका एसी वेंट्स पीछे की तरफ आपको दो मिल जाते हैं, और कप होल्डर्स आपको खाली दो आगे ही फ्रंट में ही मिलते हैं। पीछे की तरफ जो उसके सीट्स देख सकते हैं विनाइल सीट्स इसके अंदर आपको मिल जाती हैं। और पीछे भी आपको सीट थी थर्ड तीनों आदमियों के लिए आपको सीट बेल्ट का ऑप्शन मिल जाता है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी सेंटर लॉकिंग इसके अंदर आपको की के साथ मिलती है, आपको पावर लॉकिंग नहीं मिलती है। चाइल्ड सेफ्टी लॉक्स इसके अंदर आपको मिल जाते हैं, हेडरेस्ट आप देख सकते हैं एडजस्टेबल मिल जाता है। और ऊपर की तरफ आपको हेलोजन लाइट्स मिल जाती हैं और सामने की तरफ आपको ग्रैब हैंडल एक मिल जाता है विद हुक। और बात की जाए इसके ओ आर वी एम्स की तो दोस्तों जो इसके ओ आर वी एम्स है वो एक्सटर्नली एडजस्टेबल हैं, आपको इलेक्ट्रिकल नहीं ऑप्शन मिलता है। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं लाइट्स। और चलिए दोस्तों अब आगे चलते हैं, एक बार आपको ये मैक्सिमम लेग रूम दिखा देते हैं। मैक्सिमम लेग रूम इसका बहुत अच्छा खासा जैसे नॉर्मल कार्स में होता है। नीचे की तरफ इसके अंदर आपको बैटरी देखने के लिए मिल जाती है जो कि इसको माइक्रो हाइब्रिड बनाती है। बाकी जो इसका ओ आर वी एम्स मैंने आपको बता दिए हैं। एक्सटीरियर में इसके अंदर आपको क्लैडिंग बॉडी किट मिल जाती है। बॉडी यहाँ पे आप रियर से फ्रंट का डैशबोर्ड देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का दिखता है। चलिए दोस्तों अब देखते हैं इसका फ्रंट का डोर प्रोफाइल। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें भी आपको सेम रियर डोर प्रोफाइल जैसा ही मिलता है, हैंडल मिलता है और लॉक एंड लॉक का की। ऊपर आप देख सकते हैं ओ आर वी एम का आपको एडजस्टिंग के लिए वो मिलता है हुक, एक स्विच। और दोस्तों एडजस्टेबिलिटी की बात करें तो जो इसकी ड्राइवर सीट है वो सिक्स वे मैनुअली एडजस्टेबल हो सकती है आगे पीछे, और लंबर सपोर्ट इसकी हो सकती है।
जैसे कि आप देख सकते हैं इंक्रीज़ और डिक्रीज़। साथ में इसके अंदर आपको हेडरेस्ट का आप एडजस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। और जो इसका दोस्तों स्टीयरिंग व्हील है वो भी इसके अंदर आपको रीच की नहीं मिलती एडजस्टेबिलिटी, बाकी ऊपर नीचे आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको एडजस्ट के मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका स्टीयरिंग व्हील। दोस्तों जो इसके अंदर स्टीयरिंग व्हील है उसके अंदर ज़्यादा आपको ऑप्शन नहीं दिए गए। बीच में इसके अंदर आपको मिलता है इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो इसके अंदर आपको एनालॉग डिजिटल क्लस्टर मिल जाता है। और जहाँ तक गाड़ी की वारंटी की बात है तो इसके अंदर आपको दो साल एंड सेवेंटी फाइव थाउजेंड किलोमीटर्स तक की वारंटी इसके अंदर आपको महिंद्रा प्रोवाइड करवाता है। और बात की जाए दोस्तों इसके प्राइस की, तो दोस्तों ये जो वेरिएंट है इसकी एक शोरूम प्राइस है ट्वेल्व लाख, ऑन रोड इसके अंदर आपको fourteen lakh forty eight thousand की पड़ जाती है ऑन रोड दिल्ली प्राइस। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडिकेटर्स के स्विच मिल जाते हैं और लाइट्स के स्विच। और दोस्तों एंटरटेनमेंट की बात करें तो इसके अंदर आपको जो स्टीरियो है सॉन्ग के लिए वो नहीं प्रोवाइड करवाया जा रहा है, आप आफ्टर मार्केट लगवा लगवा सकते हैं। बात की जाए बाकी फीचर्स की तो इसके अंदर आपको एसी मिल जाता है, नॉर्मल एसी मिलता है, ऑटोमेटिक नहीं मिलता है इसके अंदर आपको। जैसे कि आप देख सकते हैं इसके आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं वन टू थ्री फोर। इसके नीचे और नीचे की तरफ आप देख सकते हैं हैजर्ड लाइट्स का स्विच मिल जाता है। और उसके नीचे आप ट्वेल्व वी के टोटल इसके अंदर दो पावर आउटलेट मिल जाते हैं आपको, एक पीछे और एक फ्रंट में। और बात की जाए दोस्तों पार्किंग सेंसर्स भी इसके अंदर आपको मिलते हैं, दो पार्किंग सेंसर इसके अंदर आपको मिल जाते हैं रियर में। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी जो गियर नॉब है, लेदर रैप्ड गियर नॉब इसमें आपको मिलती है। और पीछे की तरफ आपको हैंड ब्रेक मिल जाता है, हैंड ब्रेक आप देख सकते हैं। और इस पर मैट मिल जाता है, इस पर आप अपना फ़ोन वगैरह कुछ भी रख सकते हैं। साथ में आपको पावर विंडोज़ के कंट्रोल दिखते हैं, यहाँ पे आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। लॉक अनलॉक पावर विंडोज़ का भी इसमें ऑप्शन मिल जाता है। साथ में एक कॉइन्स डालने के लिए जगह प्रोवाइड की गई है। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं देख सकते हैं जो इसकी फिट एंड फिनिश है और जो क्वालिटी इसके अंदर दोस्तों आपको हार्ड प्लास्टिक का यूज़ दिखता है, सॉफ्ट टच मटेरियल का इतना यूज़ नहीं दिखता है। साथ में आप देख सकते हैं स्कॉर्पियो की ब्रांडिंग, यहाँ पे इसका ग्लव बॉक्स है, ज़्यादा बड़ा छोटे साइज़ का है, थोड़ा ज़्यादा बड़ा नहीं है, कम स्पेस है। आप दो एक लीटर की बॉटल जिसके अंदर आप रख सकते हैं। और दोस्तों बात की जाए इसके अंदर कलर की तो इसके अंदर आपको आपको फोर टोटल कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, D set silver, pearl white, molten red और नेपोली ब्लैक। और जैसे कि आप देख सकते हैं ये नेपोली ब्लैक कलर इसके अंदर को मिलता है। ऊपर आप देख सकते हैं जो इसका सनशेड है उसके अंदर आपको मिरर मिलता है, खाली को ड्राइवर साइड और ड्राइवर साइड आपको मिरर नहीं मिलता है, उसके अंदर एकदम प्लेन सनशेड मिलता है। और बात की जाए इसके रियर मिरर की, रियर व्यू मिरर के इसके अंदर आपको खाली मैनुअल एडजस्टेबल मिलता है, ऑटो डिमिंग नहीं प्रोवाइड की गई है। चलिए अब मैं इसके आपको वेरिएंट्स बताता हूँ। टोटल इसके अंदर आपको टोटल फाइव वेरिएंट्स मिलते हैं, सारे डीजल इंजन के साथ आपको मिलते हैं और सारे ही मैनुअल ऑटोमेटिक इसके अंदर आपको कोई वेरिएंट नहीं मिलता है। Base variant S three plus, उसके ऊपर S five, S seven, S nine और लास्ट जो इसका टॉप मॉडल है एस। चलिए अब चलते हैं इसके इंजन की तरफ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका बोनेट खोलने का स्विच। और जो इसके इंजन की स्पेसिफिकेशंस हैं वो उसके अंदर आपको एम हॉक का 2.2 लीटर्स का इंजन मिल जाता है, four cylinder engine, turbo charge इसके अंदर आपको जो इंजन देखने को मिलता है।
बात की जाए इसकी पावर की तो दोस्तों ये 119 bhp power generate करता है और मैक्स जो टॉर्क है 280 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। और दोस्तों इसके अंदर आपको बी एस सिक्स एमिशन मिल जाता है, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ। गाड़ी दोस्तों रियर व्हील ड्राइव है। इसके अंदर आप देख सकते हैं, इसके अंदर आपको एक शीट लगा कर दी गई है ऊपर बोनेट पे, जो कि नॉइज़ रिडक्शन के लिए काम आती है। और जो इसका दोस्तों बोनेट है वो हाइड्रोलिक बोनेट इसके अंदर आपको मिलता है, काफ़ी ईजीली ओपन हो जाता है। ऊपर आप देख सकते हैं इसका हुड स्कूप। और दोस्तों इसके अंदर आपको एक ही डिस्पेंसर मिलता है वाटर का, जो कि आपको वाइपर में ज़रूरत पड़ेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसकी कीज़ है, इसके अंदर आपको आपको ज़्यादा चीज़ें नहीं मिलती है, लॉक एंड लॉक के बटन नहीं मिलते हैं। इसके अंदर आपको डायरेक्टली की मिलती है, फ्लिप की इसके अंदर आपको मिल जाती है। धन्यवाद दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।